हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका investment One चैनल पर। इस चैनल के द्वारा हम फाइनेंशियल मार्केट में अवेयरनेस क्रिएट करते हैं, आपको ट्रेडिंग स्ट्रेटजीज के बारे में बताते हैं, रिस्क मैनेजमेंट कैसे करना है, अल्गो ट्रेडिंग कैसे करनी है और क्वांट फाइनेंस के बारे में आपको पूरी जानकारी प्रोवाइड करते हैं। तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब करिए। आज का हमारा मुद्दा है कि जो बेसिक Stock Market Jargons क्या-क्या होते हैं। Basic stock market jargons, market jargons मतलब कुछ लोग होते हैं जिनको कुछ भी पता नहीं होता है मार्केट के बारे में। जब वो डीमैट अकाउंट ओपन कर लेते हैं उसके बाद उन्हें कुछ नंबर्स दिखते हैं, कुछ स्क्रीन पर उनके बारे में उनको पता नहीं होता। जैसे bull क्या होता है, bull बुलिश, बुलिश ट्रेंड क्या होता है, बेयरिश ट्रेंड क्या होता है, बेयरिश ट्रेंड। एक और चीज़ होती है सेल, सेल क्या होता है उन्हें समझ में नहीं आता है पहले कि पहले शॉर्ट सेल जिसको हम बोलते हैं, शॉर्ट सेल, ये पहली बार किसी को क्लियर नहीं होता है। तो उसके अलावा यहाँ पे एक और चीज़ होती है जैसे 52 वीक्स, 52 वीक्स, uh, हाई, 52 वीक्स हाई, 52 वीक्स लो, यस। उसके बाद फेस वैल्यू क्या होती है stock की। तो ये सारी चीज़ें हम वन बाय वन इसमें देख, इस वीडियो में देखेंगे अभी। अभी बुलिश ट्रेंड, बुलिश ट्रेंड मतलब अगर एक आधा stock अगर आपको ये ऐसा, आ, ऐसा ट्रेंड दिखा रहा है, राइट, तो इसको हम क्या बोले, ये stock की प्राइस कंटिन्यूसली इंक्रीज हो रही है, तो हम इसको बोलेंगे बुलिश ट्रेंड। बुलिश ट्रेंड, ये stock क्या है, बुलिश है, बुलिश है। अगर आपको कोई stock का ट्रेंड अगर ऐसा दिख रहा है डाउन में जाते हुए नीचे गिर रहा है, वो पहले बड़ा था, अभी पहले बड़ा फिर गिरा, ये क्या हो गया, ये बुलिश हो गया। और ये क्या हो गया, बियरिश। बेयरिश मतलब डाउन ट्रेंड, नीचे की तरफ उसका ट्रेंड है, ऊपर की तरफ तब बुलिश ट्रेंड। अब कुछ ट्रेंड ऐसे भी होते हैं, आपने देखा होगा मार्केट में stock जो होता है ना, एक सपोर्ट और रेजिस्टेंस के बीच में ट्रेड करता है। यहाँ ये रहा उसका रेजिस्टेंस और ये रहा उसका सपोर्ट, तो सपोर्ट और रेजिस्टेंस के बीच में ट्रेड करता है stock. तो इस मार्केट को क्या बोलते हैं, साइडवेज मार्केट। क्या बोलते हैं, साइडवेज। ये मार्केट में कभी भी ट्रेड नहीं लेना। ट्रेडिंग कर रहे हो या आप, या फिर आप कोई लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट आपको इस तरीके से दिख रहा है, ट्रेडिंग कर रहे हो आप मोस्टली, तो आपको ऐसा ग्राफ को अवॉइड करना है। अगर आपको दिख रहा है कोई किसी दिन मार्केट साइडवेज चल रहा है, बिल्कुल ना ऊपर जा रहा है नीचे जा रहा है, तो आपको इस, इस, इस ट्रेडिंग को एनकरेज नहीं करना चाहिए। Now we will see what is 52 weeks high and 52 weeks low. पहली बात ट्रेडेड वॉल्यूम। ट्रेडेड वॉल्यूम क्या होता है, total number of shares traded. एक पर्टिकुलर डे पे कितने नंबर ऑफ शेयर ट्रेडेड हुए हैं, चाहे वो बाय किए हो चाहे वो सेल किए हो, तो total number of shares traded होंगे वो रहेगा ट्रेडिंग, ट्रेडेड वॉल्यूम। ये देख सकते हैं आप 52 वीक्स हाई कितना गया है और 52 वीक्स लो, 52 वीक्स लो यहाँ पे आप देख सकते हैं। कुछ लोग ये सोचते हैं कि अगर उन्होंने मतलब 52 वीक्स हाई और 52 वीक्स लो कुछ लोग ये सोचते हैं कि अगर उन्होंने, अगर कोई stock अगर 52 वीक्स हाई को ब्रेक करता है तो वो वहाँ से ऊपर जाएगा, 52 वीक्स लो को ब्रेक करता है तो वहाँ से और नीचे गिरेगा, तो ऐसा कुछ भी नहीं होता। ये जस्ट नंबर है कि भाई एक साल के अंदर में stock का हाई क्या था और लो क्या था, दैट्स इट. और यहाँ पे ये ट्रेडेड वॉल्यूम मतलब टोटल नंबर ऑफ शेयर्स कितने होते हैं। फेस वैल्यू यहाँ पे अभी आपने देखा, यहाँ पे फेस वैल्यू कितनी दी है, 10 दी है, राइट। तो ये जब कंपनी फॉर्म होती है, टोटल नंबर ऑफ जब शेयर, ऑथराइज शेयर कैपिटल, हमारे एक IPO का वीडियो है उसमें हमने एक्सप्लेन किया है शेयर फेस वैल्यू क्या होती है। Total number of authorise share जब फॉर्म होते हैं कंपनी को एक्सपांड करने के लिए, तब फेस वैल्यू होती है। अभी मान के चलो रिलायंस की फेस वैल्यू 10 है, अगर कल जाके इन्होंने stock स्प्लिट कर दिया, stock को स्प्लिट कर दिया, stock को दो हिस्सों में तोड़े तो आपके शेयर्स डबल हो जाएंगे, लेकिन फेस वैल्यू 5 हो जाएंगी। वैसे ही कंपनियां जब डिविडेंड देती है, जब कंपनियां डिविडेंड, डिविडेंड देती है तो dividend face value, face value अगर 10 है, face value, let's take face value is 10, तो इस 10 का कितना परसेंट डिविडेंड कंपनियां देगी? अगर मान के चलो 100% दिया तो आपको फेस वैल्यू का, फेस वैल्यू 10 है तो उसका 100% मतलब आपको 10 रुपीज डिविडेंड मिला पर शेयर। अगर फेस वैल्यू, फेस वैल्यू 10 है, फेस वैल्यू 10 है और आपको डिविडेंड दिया गया है 200%, मतलब फेस वैल्यू का 200% मतलब 20 रुपीज़, तो आपको 20 रुपीज़ पर शेयर डिविडेंड मिलेगा। अगर आपने 2000 शेयर होल्ड करके रखे रिलायंस के तो आपका डिविडेंड हो गया 2000 शेयर मल्टीप्लाइड बाय 20, इतना आपका डिविडेंड हो जाएगा, जो भी आएगा ये नंबर। इसलिए शे-, Share Market में profit खाली शेयर का प्राइस बढ़ने से नहीं होता, लेकिन डिविडेंड जो मिलता है ना, कंपनी जो डिविडेंड जो होता है, कंपनी profit शेयर करती है अपना इन्वेस्टर के साथ में, तो उससे भी आपको अ, फायदा होता है। वो सी-, हर 6 महीने एक साल के बाद कंपनी डिविडेंड प्रोवाइड करती है, जो भी profit हो उनका वो इन्वेस्टर के अमाउंट डिस्ट्रीब्यूट करती है। अभी हम देखेंगे आगे कि, अ, Share Market में जो ट्रेडिंग टर्मिनल होता है आपका, आपके पास, अ, आप जो भी ट्रेडिंग टर्मिनल यूज़ करते हैं और उसमें शॉर्ट सेल कैसे करना मैं अभी आपको आगे बताऊंगा। अभी हम, अ, शॉर्ट सेल के बारे में डिस्कस करते हैं। बहुत सारे ट्रेडर होते हैं जिनको लगता है कि मार्केट में शॉर्ट सेल कैसे होता है, अगर कोई शेयर मेरे पास नहीं है तो मैं उसको सेल कैसे कर सकता हूँ, राइट। तो आप बिल्कुल शॉर्ट सेल कर सकते हो। आप शेयर, आपके पास शेयर हो ना हो, आप उसको बेच सकते हो मार्केट में। तो वो चीज़ कैसे होती है अभी हम देखते हैं। आ, ये पर्सन 1 है, ये पर्सन 2, ये आप हो और ये पर्सन, पर्सन 2 है। ये आप ट्रेडर पकड़ लो, ये ट्रेडर 1 है, ये आप हो और ट्रेडर 2 है मार्केट में। मार्केट में सारे ब्रोकर के साथ ट्रेडिंग करते, ब्रोकर के थ्रू ट्रेडिंग करते हो, वो सारे इंटीग्रेटेड होते हैं एक प्लेटफॉर्म पे, national stock exchange, Bombay stock exchange पे। अभी मान के चलो इसके पास 100 रुपए का एक शेयर पड़ा है इसके पास, ठीक है, इसने कोई भी एक्स वाई जेड कंपनी का शेयर है जो 100 रुपए का अभी अवेलेबल है। आप हो, आपको क्या करना है, शॉर्ट सेल करना है। शॉर्ट सेल, आपके पास, आपके पास शेयर होना हो, आपको उसको बेचना है, लेकिन तो आप क्या करोगे, इसके पास जाओगे, सो भाई, भाई मुझे शेयर उधार दे, ओके, आप इसे शेयर बोरो करोगे 100 रुपीज़ का, ओके। अभी ये Share Market में ट्रेड हो रहा है, ये मार्केट में ट्रेड हो रहा है, तो मान के चलो आपको लग रहा है कि ये जो शेयर है ना आज गिरने वाला है, ये शेयर आज गिरने वाला है, अभी उसकी प्राइस चल रही है 100 रुपीज़, लेकिन आपको लगता है कि ये 96 तक गिरेगा। तो आपने क्या किया, इस मान के चलो शेयर गिर गया नाइन्टी सिक्स रुपीज़ तक, नाइन्टी सिक्स रुपीज़ तक। अभी आपने जो हंड्रेड रुपीज़ का शेयर इससे उधार लिया था, आपने इसको बेच दिया, ये पर्सन टू को, ट्रेडर को। मान के चलो इसने सौ रुपये पे एक बाइंग की बीड लगाई होंगी, बाइंग की बीड लगाई होंगी, तो आपने आपने इसको सेल कर दिया, शॉर्ट सेल कर दिया, तो इसको ये मिल गया सौ रुपये से, बराबर है। तो आपको सौ रुपये मिल जाएंगे, हंड्रेड रुपीज़ आपको मिल गए, बराबर है। सौ रुपये का बेचोगे तो सौ रुपये आपको मिल गए। मान के चलो एक शेयर है, ठीक है, तो सौ रुपये आपको मिल गए। अब मार्केट में प्राइस उस शेयर की डाउन हो गई, नाइन्टी सिक्स रुपीज़ पे आ गया, तो आप क्या करोगे, नाइन्टी सिक्स रुपीज़ जैसे ही आ गया आप इसको वापस से खरीद लोगे, क्योंकि आपने इससे उधार लिया तो आपको इसको वापस भी करना पड़ेगा। तो सौ रुपये का जैसे नाइन्टी सिक्स रुपीज़ आ गया, Share Market में प्राइस डाउन हो गई, तो आपने जो सौ रुपये, आपने जब इसको पहले सेल किया तो सौ रुपये आपके पास थे, तो उस सौ रुपये के बदले आपने नाइन्टी सिक्स रुपीज़ देके एक, एक शेयर को फिर से खरीद लिया और इसको बोलते वापस कर दिया। अब आपने इससे सौ रुपये का उधार लिया था, आप इसको नाइन्टी सिक्स का दे रहे हो, तो ये कुछ नहीं बोलेगा, क्योंकि पर्सन वन उसके पास, उसके पास जो शेयर था अभी उसकी प्राइस नाइन्टी सिक्स रुपीज़ है ना मार्केट में, क्योंकि मार्केट गिर गया, राइट। तो आपको मुनाफा कितना हो गया, हंड्रेड माइनस नाइन्टी सिक्स, चार रुपये का आपको profit हो गया। तो ऐसे होता है शॉर्ट सेल। आपके पास हो ना हो आप उस शेयर को बेच सकते हो। आपने पहले इससे उधार लिया, इसको बेच दिया, इससे पैसे ले लिए, अब जब मार्केट डाउन हो गया वापस इसको खरीद लिया और इसको वापस से उधार, उस उधार लिया तो इसको वापस कर दिया। तो ऐसा होता है शॉर्ट सेल। अभी मैंने आपको कुछ बेयरिश और बुलिश ट्रेंड के बारे में बताया था। तो दीपक नाइट्रेट आप देख सकते हो स्क्रीन के ऊपर। तो दीपक इसका ट्रेंड कैसा है, बुलिश ट्रेंड है, बुलिश ट्रेंड है इसका वाला। तो इस, इस ट्रेंड को कहते हैं बुलिश, इसका बुलिश ट्रेंड है। ये वो शेयर बहुत अच्छा है, केमिकल इंडस्ट्री का ये बम है, बिल्कुल बहुत अच्छा चलने वाला है आगे भी। और ये यस बैंक, इसने क्या किया, इसने कर दिया फ्रॉड, फ्रॉड कमिट कर दिया इसने। तो इसके, तो इसका घापला होने के बाद देखिए आप इसका ये जो ट्रेंड कहते हैं इसको कहते हैं बियरिश ट्रेंड। तो आपको समझ में आ गया होगा जो हम बताना चाहते थे शॉर्ट सेल और कुछ ट्रेंड्स के बारे में। तो इस चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। देखिए इस चैनल के नीचे डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दी गई टेलीग्राम की लिंक, वहाँ पर आप उसको ज्वाइन करते हो तो आपको Share Market के बारे में जैसे कुछ फंडामेंटल, कुछ स्टॉक्स होते हैं उसके फंडामेंटल्स के बारे में इंफॉर्मेशन मिलेंगी, कुछ लॉन्ग टर्म एडवाइसेस मिलेंगी, कुछ intraday रिकमेंडेशन देते हैं हम बैक टेस्टिंग के लिए, तो वो भी आप देख सकते हो। कुछ स्टॉक्स के बारे में रिपोर्ट्स होती है वो उस टेलीग्राम चैनल पर आपको मिलेगी, तो आप उस चैनल टेलीग्राम चैनल को सब्सक्राइब करिए। और हमारा IPO का वीडियो है, जैसे मैंने आपको फेस वैल्यू के बारे में इस वीडियो में बताया, तो आप डिटेल में एक स्टार्टअप कैसे स्टार्टअप से लेकर एक कंपनी पब्लिकली लिस्टेड कैसे जाती है, तो पूरा उसका प्रोसेस एक्सप्लेन किया गया, तो आप उस वीडियो को भी देख सकते हैं। So thank you for watching the video.